कराची रोश्णियों का शहर, कराची दिल्वालों का शहर, कराची ऐक ऐसा शहर है, जो के अपनी रोश्णियों अपनी जिन्दा दिली और का रोबारी मर्कस के इतवार से आलम में एक आला हैसियत का हामिल है, या शायद था? ये शहर आजकल अंदेरों में डूबा हुआ है जहां घंटों घंटों मुसलसल बिजली की गएर एलानिया लोड शेडिंग पाई जाती है जिसकी वज़ा से कारोबारे जिन्दगी आम जिन्दगी गरेलू जिन्दगी बुरी तरह से डिस्ट्रैब्ड हो चुकी है नाकामियों का शिकार है लोग गरमी से बेजार और चिर्ठ चिड़े हो चुके हैं बच्चे तालीमी एदारों में भी तालीम सही से आसिल करने में मुश्किलात से दो चार है जिसकी वज़ा से शहरी ज़िसमानी, जहनी और मुवाशी तंगदस्तियों का शिकार है कराची रोशियों का शहर आखिर कब तक, कब तक कैसा ही चलेगा, कब तक शहर खायद के बासियों को इन मुश्किलाथ का सामना दर्पेश होगा कौन करेगा इस शहर के दर्दों का दर्मा, कौन बनेगा हमारी आवाज का तर्जवान कौन लाएगा कराची में फिर से रोशनी, के हम फिर से कह सकें के कराची रोशनियों का शहर असलाम लेकुम नाजरीन, प्रोग्राची की बाजी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट जवेरिया नहीं है नादरीन, पिछले हफते, संडे को हमने जो प्रोग्राम किया था, उसका टॉपिक था पॉल्यूशन कुछ लोगों ने देखा होगा और कुछ नहीं देखा होगा आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं, वो भी कहीं न कहीं उसकी कड़ी जाकर मिलती है पॉल्यूशन से क्यूंकि आज का जो हमारा टॉपिक है, वो कुछ ऐसा है, मैं सिर्फ इतना कहूंगी कराची शहर, जो के कभी रोशनियों का शहर कहलाता था आज यूपियस, जेनरेटर, टॉर्च, मुबाइल फोन, और मुबाइल टॉर्च और मुम्बतियों का शहर बन चुका है जी, मैं बात कर रही हूँ लोड शेडिंग की इस वक्त कराची, वैसे तो मुलक में हमारे पूरे यही हाल है वैसे तो हमारे पूरे मुलक में यही हाल है लेकिन हमारा जो शो है वो बेस करता है कराची को, फोकस करता है कराची के मसायल को और इनके मुमकिना हल की हम कोशशच भी करते हैं तो हम इसलिए बात करेंगे कराची की और यहां की कि यहां लोड शेडिंग बहुत जादा बढ़ चुकी है लोड शेडिंग से जो जो मामलात मतासर हो रहे हैं वो हैं लोगों के कारोबार जैसे कि आपको मालूम है कि 910 के एक्जाम्स हो रहे हैं बच्चे भी डिस्टरब हैं मेंटली तौर पर अवाम वैसे ही परिशान हैं कारोबार को लेकर और अपने रोजमरा की जिन्दगी को लेकर घर में खवातीन डिस्टरब हैं मेंटली डिस्टरब हैं बहुत सारे मसाइल हैं जो के आज हम आपको अपने शो में दिखाएंगे और बहुत सारे लोगों से आपको मिलवाएंगे जो के हमारे इस मसले का कोई मुमकिना हल हमें बताएंगे हल हम लोग निकाल तो नहीं सकते हल को हम पूरे तरीक से हल नहीं कर सकते लेकिन अपनी आवास को हम उन लोगों तक पहुँचा सकते है जहां तक हमें पहुँचाना चाहिए और जहां तक खासकर मेरी आपकी होस्ट जवेरिया नईयर की कोशिश हो सकती है लेहादा इसी के साथ हम बढ़ेंगे अपने पहले सेग्मेंट अवाम से गुफटगू की जाने और जानेंगे अवाम का हाल कि लोगों की क्या हालत है चलें चलते हैं इस वक्त हम यहाँ पर मौझूद हैं एक मुझाहरा हो रहा था तो हम यहाँ पर आए हैं और यहाँ जो साहब हैं यहाँ अपर अब्दूरशी साहब जो मुझाहरा कर रहे थे हैं यहाँ पर हम उन से कुछ गुफटगू करेंगे लोट शिडिंग के हवाले से जी असलाम लेकुम से अपकुछ अपने व्यूज ने हमें पहले तो मैं नहीं अमीद का के वो लियारी के अंदर आकर के इस प्रोग्राम की कवरीज के लिए आज हमने के अलेक्रिक के मदालिम के खलाब पूरे शेहर में यहमें इतिजाज अनाउंस किया है और सो के करीब इस वक्त शेहर में मदायरे मुख्तलिफ मसाजिद के बाहर जारी है के अलेक्रिक के मदालिम किसी से धगे चुपे नहीं है और जमाद असलामी मसलसल गुजशता तीन सालों से इसके उपर काम कर रही है और जब थोड़ा सा रिलीफ मिलने की बारी आती है तो इस वक्त हुमते मुदाखलत करके इसको दूसरी डाइवर्ट कर देती है इस वक्त मसला यह है के बिला तफरीक पूरे कराची के अंदर लोडशेडिंग जा रही है और सिर्फ लोडशेडिंग पहले रहाइशी अबारियों के वो मिलती थी अब तो इंडर्स्रीज भी बंद हो रही है कराची के अंदर और एक तरफ मैट्रिक के अम्तिहानात मौजूद हैं बच्चे जो है वो जिनके दस साल की पूरी पूंजी लगी है अब वो बितला रहें इस वकत के वो किस तरह इमतिहाना देंगे दूसरी दरफ जो डेली विजिस पर काम करने वाले थे बिजली ना होने की वज़ा से फैक्टरियों के अंदर मसाइल पैदा हो रहे है और बेरोजगारी का भी एक इसाफा हो रहा है और ये गुमा पर फिरा करके बात करते हैं कि जी गैस हमें नहीं मिल रही तो इस वकत भी जो है वो 110 के करीब MTC जो है इनका गैस का ये इनको मिल रहा है जो ये कहते हैं जबके गैस के अधारे कहते हैं कि हम इसको 190 दे रहे हैं और इनके अपने इस वकत पांच प्लांट बनने के अलेक्ट्रिक के और उसकी वज़ा से ये मसाइल मौजूद है तो जमात इसलामी ने ये तैग किया है कि ये आएंदा तीन दिनों के अंदर इस मसले को हल नहीं करेंगे फ़री तोर पर खुसुसां मैट्रिक के हम दियानास से मुतालिक जो रिलीव की जरूरत है बबा लोड शेडिंग के बारे में बहुत बुरी हालत है मेरी उमर इस वक्त 78 साल है मैंने कभी जिन्दगी में ऐसी आलत नहीं देखी है आलत बहुत बुरा है लेकिन बिलिंग जो है तोबा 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 और बिलिंग तो आप क्या कहेंगे इन लोगो क्या बोलेंगे इन लोगो यही बोलेंगे कि बस वो क्या है अंदेर नगरी चोपट राजा टके सिर बाजी टके सिर काजा टके सिर बिल भेज रहे हैं क्या लोड शेडिंग का क्या हाल है आपके अलाखे में बहुत गंडा हाल है यहाँ पर तो तिन तिन चार गंटे लाइट है जाती है सारा दिन में इसे समझे और गंटा लाइट होती है सारा दिन बिल बगरा केरे आते हैं बिल दो स्था चार अजार पांट अजार जशार कहां से बहुत है हम गरीब इंसान हवाले से आप क्या कह रहें यहां पूल्ण समझों कर लाइट आती नहीं है आती और ता ता इसलिए हम लोग जाते हैं मुहां पर पानीवेने केसी आलो ने बोगत पुट परिशान किया हुए भात क्या रेगत रगवना क्या करेंगे लाइट काम क्या करते हैं करेंगे खाल दो गंटे का टाइम उसके बदल में शेंटे बती लेते हैं अच्छा पिस आपी दो गंटे कभी आती है कभी नहीं बिलोंका क्या हले भी लोगा तो अभी दों ने परेशान किया कि यह कुंडे का लगा कि 10,000 बेदिया यह किसी और की तार आती है जुसों के घरों में लिख दिया कि आपने जनेटर की लाइन की लेंगे ना हमारे बच्चे परेशान होते जब तुम लोग लाइड में चालू क जाती हो भी चालू करते हैं अच्छा हम इनकी शॉपर इनको इसलिए नहीं रिकॉर्ड कर पाए क्योंकि वह अंधेरा बहुत है तो हम इनको थोड़ा बाहर लेकर आए हो यह पूरी मार्केट है जो के बंद पड़ी है लाइट की वज़ा से यहां पर लोड शेडिंग की वज का लवार बहल जाया मुझा सब मजदूर तब क्जास्राइब हुएं बेरोजगारी तो वैसे महंगए तो ज्यादी है और लाइट की वजा से यह दोर दोर से लिएरी से कोई किदर से आता है कोिकि दर से यह विचारे किराया भी इन करने निकलता हुकूमत को कोई एक मैसेज दें कि भाई कुछ तो करें कुछ अवाम का ख्याल करें आप लोग तो सुकून में बैटें बेसिकली बात यह है कि यह लोड शेडिक में जो हम लोग का एक बैलन्स वो नहीं है बहुत सारी जगां चोरी भी हो रही है और बहुत साइज जगां जब वो बैलन्स नहीं रहता तो वो इस तरह से पूरा किया जाता है कि उसको अभी थोड़े दिन पहले मैचेस के हवाले से लेके जगा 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 इतनी लाइट लगा दी गही थी कि मेरे खाल से उससे बेहतर था कि जहना उसको सिंप्ली कर लेत से और वो जाए जिस तरह से बारार अभी अलुब भी आता है बारार अभी अलुब पर हम लोगों को खुरान चरीफ पढ़ना चाहिए या इस तरह से से लिब्रेट करना चाहिए हुजूस अलगाते हैं इसी तरह से चेक इंड बैलन्स नहीं है एक्शली आप जस वंटे सब्सक्राइब करना चाहिए अच्छा तो घर पर जाते हैं तो आपी रोचेडिंग हो रही होती अकसर क्या भी होती है हम तुब हुखते हुखते हैं हम यह दो लिए कि में आपती है टेमागे लिए अपनेटर लगए हैं कोई झालत मलत भी देग नहीं है यह यहां कुछ भी नियरस्पर अभी आपको देखना को अधिर रहें बिटे लोग तो खाली अधान ओग जलिए अधे ल वेल्कम बैक नास्वीन इस वक्त हम मौझूद हैं अल्खलीच बिल्डिंग में हमारी साथ तश्रीफ रखती है हमारी साथ रखती हैं जो के नियूरो केर में बैठती है तो आएए चलके आज हम अपने इस मसले का हल इनसे जानते हैं और ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि आम लोगों की, आम अवाम की या जो भी लोग इस मसले का शिकार है उनकी जहनी कैफियत क्या है कि पूरी-पूरी राते जाकर, दिन भर जाकर और सुबह काम करना या अपनी बिमारी को लेके चलना जो भी कुछ है हमें सब कुछ हमें आज गी बताएंगी असामी वाली कुछ इकरा आज का हमारा टॉपिक है लोट शेडिंग और जैसे कि मैंने भी ब्रीफ किया है आपको अंदाज़ा हो गया होगा हम बिना टाइम जाया कि बात करते हैं कि क्या हल है इसका देखें अगर हम बात करें लोट शेडिंग के हवादे से तो लोट शेडिंग एक हमारे कौम का एक जेनरल प्रॉब्लम बन चुक है हमारे मुल का इसमें जब लाइट नाइन होगी प्रॉब्लम्स आएंगे जैसे अगर हम बात करें सिर्फ स्टूडिंट्स की बात करते हैं तो पर्ड़े होते हैं, लोट शेडिंग कब हो गई, कब लाइट जाएगी, फिर उसके बाद के बात फरकार है बच्चों के बच्चे पर नहीं पाते हैं अब लाजमी नहीं है कि हर कोई जेनरेटर और इस तरह की चीज़ें अफोर्ड कर सक्या हमारी affordability के ओपर भी है, कि चीज़ें इतनी जादा महंगी हो गई है, मौसम तब्दील होते हैं, महंगाई बढ़ जाती है यह भी एक stressor है, अफोर्ड नहीं कर पाते लोग यह एक stressor है फिर बच्चों के लिए क्या stressor है, लाइट नहीं है, वो फिर उब्दी उनका एक gap आजाता है, फिर वो बत्तियों में भी पढ़ रहे होते है मुझे ऐसा लगता है वो टाइम वापस आगए, कि street light के नीचे बैटके पढ़ना शुरू है लेकि street light भी आप कहा होती है, मौझे होती है, वो बिजली से चल रही होती है तो यह चोटी-चोटी चीज है, obviously stress create करती है हम emergency light use कर सकते हैं emergency light, वो भी कितनी देर चले हैं कितनी दे, वो भी गंदा टॉट, यह सारी जितनी भी चीज़े चार्जिबल हैं, वो भी बहुत कम चलती है और फिर obviously उसका चार्च खतम हो जाता है, और फिर वो यह के gap आ जाता है जिसके विज़ा से कि stressor और anxiety, obviously बच्चे के अंदर या जो भी उस चीज़ से मुतासर हो रहा है उसके अंदर होती है ऐसे माशले का क्या हाल होगा? ऐसे माशले का obviously हाल होगा कि वो stressfull हमेशा रहेंगे, anxious रहेंगे, anxiety रहेंगी और फिर इन चीज़ों की वजवात क्योंके वो किसी से यह चीज़े किससे express करें क्योंके हर कोई इन ही problem का शिकार है तो वो क्या होता है फिर वो psychological के बाद physiological problems आने लगते है जहसे सर्दर्द हर लगम कारें वर है सरदर्द नो रहे य saints businessнали Oui mijài में भी चार्व में जांड रहें लोग इस तरह कि आपने थेखा होगा क्यों का बहुत सारी चीज़ों का आपके अंदर इन प्रॉब्लम्स को डिवेलप करती है अब इसका root cause क्या है वो हम सब को बता है हाँ क्या किया जा है मतला है आप क्या कहेंगी हमारे जो हुकुम्रान है या जो इन इतारों से मुंसलिक लोग हैं उनके लिए क्या कहेंगी है मैं कहते हैं उनके लिए पर ट्रेन अगर जा रही है तो इस ओके लेकिन आप उसके लिए उनकी हेल्थ के लिए कुछ करें उनके एक्स्ट्र कुछ ऐसी चीज पराम करें ताकि वो बेहतर तरीके सबनी जिंदगी को गुजार सके एक जो तलवार लटकी भी होगी है कि बस आब एक घंटे बार नाइट जाने व करो पहले मुझे यह काम करना है तो यह सारी चीजे भी तो है ना तो क्या इनका हल आप पिर वो सारी फ्रस्ट्रेशन जैसे अगर माएं जारी बाते गर्मी है फिर पानी की मोटर भी नहीं चलेगी फिर गैस भी अच्टे जुड़ें हर एक चीज जो है एक से लिंग है तो क करोचों पोतारेंगे आपकी नेवर्स में लड़ाई होगी रिसफ़दारों से लड़ाई होगी और फिर ये एक क्योंस सराट हो जाएगा इसी तरह ओफसर में लाइग यहाँ नहीं है घ्र में लाइप नहीं है तो आपको भी आपने अपे बैटी है तो यह नहीं जाती को पड़ते हैं ऑफिसें से Sab का भे पर दोपारा है नियुदग दुजने का नाइब हो मारे proportion बने होने में हमारे इस्टरेस क्रेड्ट करते हैं पैर उने दूसरे पॉतारते हैं, पिर आप दूसरे पॉतारता ठोकार्प लड़ाईयों आती हूं यह फर भीयों नहीं ओपो क्यों रही हैं, उसकी वजोहां यही चीजे हैं, जो चोटी-चोटी चीजें हो बड़े फसादों का सबब बनती हैं, अचे मुझे यह बताया कि हम मैं भी शामिल हूँ जिसमें, आप भी शामिल हैं, और लोग अवाम शामिल हैं, हमारे हुकुम्रान शामिल हैं, हम लोग अपनी psychological treatment कैसे करें, इस चीज को लेके, ज्यादा गरीब लोग इसमें फोकस होंगे मैं simply कहूँ कि, कि लाइट हो गई है, सारी चीजों कि ठीक है, हमारे है किल्लत है, लेकिन अगर हम अपनी self के लिए क्या कहने है, that is important, जैसे मैं हमेशा कहते हूँ कि अपनी लिए आप कितना वर्फ में काम रहे हैं, मुझे याद है विसके शोगा है पांस से दस मिनट में भी कहते हैं, कि अपनी पसंद का कोई एक काम करने है, तो आपको थोड़ा सा रिफ्रेश कर सकते है, फिर उसके बाद मी टाम के लिए आप फैमिली टाम किस तरीके से अपना टाम गुजारें, जैसे हमारे हैं, हैपी साइकोलोजी में, इस बारे में है कि एक वक्का मील, पूरी खराना जोगा है, वकर एक वक्का खाना एक साथ खा ले, तो वो एक बहुत हिल्दी चीज होती है, हमारे हां, एक अच्छा इंपक चोड़ता है फैमिली पे, आपका इंटरेक्शन होता है विद फैमिली, उस अगा बात भी कर सकते है, हल्दी डिस अगर जाते है, तो इस अगर जाते है, तो इस अगर जाते है, तो मेरा दिल नहीं चाहता है, तो मेरा दिल नहीं चाहता है, लेकिन बच्चे है, चोटे है, अगर में सब को टाइम भी देना है, अब मजबूरन बात होती है, तो मेरा जाता है, मेरा जाता है, मेरा जाता है, इसके बारे हम बताएं मैं बिस यह कहूँगी कि हम सब आप भी इस चीज से परिशान हैं मैं भी हमारे गहर में जितने सब लोग आए जो लोग देख रहे हैं मुझ सब इस मामले से परिशान है उनके घर का एक एक फर्द इसके बच्चा बच्चा परिशान है तो simple empathy करें दूसरे के नजरिये से देखने की कोशिश करें कि अगर यह आया है भार से तो इसको भी problem होगा यह घर में थी खातून तो इनके साथ भी problem होगे तो एक दूसरे के साथ empathy empathy मतलब जैसे sympathy होता है कि हम कहते है बेचारा बेचारी बेचारा बेचारी वाला टाइम लिया empathy करें ताके दूसरे के नजरिये से देखें कि वह क्या feel करता है तो अगर हम थोड़ा सा empathize एक दूसरे को करने लगें तो मैं समझती हूँ कि चीजें काफी बेतर हो जाएंगी अब हर सा नाजरीं के हंटकी प्राइम के करने वान्रा है तो पर करेंगे टाइम मेलेगा और थोड़ा प्र थोड़ा इस्ट्रेस ये भी एक exercise रेता है फिर एक sympathy के आईगी चैप यह बहुरा इसी मैं भी तो मैं इसके ओपर अपना गुस्तार रहा हूं क्यों उतार रहा हूं तो एक दूसरे के लिए थोड़ा से पुलाइटनेस हाईगी बात सीथ के रगए यह मैं आप खुद देखेंगी कि जब हम भी यहां पर क्लाइन के साथ बात कर रहे होता है तो हम एमपथी करते हैं को आफ दौसरे तो हमें इस चीज़ को कंडर आए हैं अच्छा मजीद और कुछ यहां बताएं कि मैं यह कॉँगी कि मैंसेज आप देंगी यह message आप किसको देंगी यह you know very well मैं सबको ही दोगी बलके उन सब लोगों को कि जो इन चीजों को मामला हम लोग शिलिंगे हाँ जो इन चीजों को deal कर रहे हैं आप लोगों के साथ आप लोगों के साथ अगर वो कोई शिकायत आपके पास लेकर आ रहे तो इसको बेतर तरीगे से लेने की कोशिश करें रवाया भी तो दुरुस्त रहे हैं रवाया भी खराबिमा जाओ तो पता ही नहीं है फोन आप कर रहे हैं हो इनके नंबर पर कोई कंप्लेंड करने के लिए तो फोन नहीं उठाते भाई उठा के साइट पर रगते थे लिए क्या करें थोड़ा सा हम उस शिकायत को बेतर त सपोर्ट करते हैं जैसे हम भी यहाँ पर क्लाइंट्स को उनके मसाइल नहीं हल कर रहे होते हैं बारिश बाहर हो लिए कोई मुझे कहागा कि बारिश रोक तो मैं बारिश नहीं रोक सकती हैं लेकिन हम उसे चदरी जरूर दे सकते हूं या उसके साथ अराम से बात कर सकते इसके लिए बैट आधी मीमारी बास जाके तब ही ठीक हो जाती है जब वो प्यार से और एक बेतर ruitवर से बात करते हैं तो इसी करा आप लोग भी अगर इन कम्पलेंस को बेतर तरीके से लेलें तो छीज़ें बतर हो सकती हैं लोगों के रभईया आपके लिए थोड़ा सा कुलाइड हो सकता है और यह जो क्यों सरी में फ्रस्ट्रेशन है यह बेसिकली एक दूसरे को समझने चाहिए होगी और आम अवाम जो हम सब हैं इसके अंदर तो बेतर से बेतर कमिनिकेट करें दूसरे के साथ empathy करने की कोशिश करें ताके हम दूसरे की चीज को समझ सकें कि वो भी इसी मसाईय का शिकार है तो हम बेसिकली हमने खुदी एक दूसरे की help करने कोई बाहर से हमारी help करने नहीं आए अगर extraneous variable control नहीं हो रहें तो let's start helping each other हम एक दूसरे की मदद करते हैं ताके हम बेतर healthy महाल develop कर सकें और यह अच्छे मांशने में survive कर सकें बिल्कुर जी नाजरीन तो आपने इकरा की और हमारी बाते हैं सुनी और यकीनन सब कुछ आप लोगों को समझा रहा होगा के अब क्या करें हैं मजबूरी है अब यह तो हमें भुगतना है जो हम ऐसा थो रहा है तो हम अपनी psychologically हम अपने आपको कैसे treat कर सकते हैं यह सब कुछ आपको इकरा ने बता दिया इसी के साथ वक्त हुआ है छोटी से break का मिलते हैं break के बाद वेलकम बैक नाजरीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है HRCP के चेर्मेन मदलब Human Rights Council of Pakistan के चेर्मेन जमशेद हुसेन साहब और आज का जो हमारा topic है load shedding हम उसके हवाले से इन से बात करेंगे कि हमें ये बताएं कि human rights के लिए काम कर रहे हैं तो इसका कुछ तालुक ऐसा बनता है कि इनके पास हम जो ये शिकायत लेकर आए हैं ये हमारे लिए कुछ मदद कर सकें तो आईए चलके इन से बात करते हैं असलाम अलेकुम से वालेकुम से मेरा आप से ये सवाल है कि जैसे कि आपको मालूम है कि आज कर लोट शेडिंग का मसला चल रहा है इस हवाले से आप as a human right council of Pakistan के चेर्मेन हैं तो आप क्या कुछ कर रहे हैं अवाम के लिए और क्या कुछ करना चाहते हैं और क्या अवाम को आप बताना चाहते हैं हमें ही बताईए assalamualaikum वालेकुम देखे मड़म अवराल पहले तो ये बात समझने की है के KC एक कौमी दारा था के अलेक्ट्रिक पहले के सी था पर के इलेक्ट्रिक बनाया केसी के बाद इन्होंने के अलेक्टिक बनाया पहले ये कौमी अदारा था और इसको जो है हकूमत चलाती थी दुनिया में पूरी दुनिया में ये जतने रिफाई काम है ये सारे हकूमत करती है लेकिन बावजूद इसके हमारे मुलक के अंदर ये सारी चीजें जो ना प्राइविटाइज कर दी गई हैं और प्राइविटाइज करने की वज़ा से उन पर इतना कंट्रोल हो गया है इन्मालकान का कि जो हर चीज सरमायदारी की नदर से देखते हैं वो ये देखते हैं कि किसी तरह से भी लोगों से पैसे नचोड़े जाएं और उनकी जोना जेवें भरी जाएं आपको ये बात मालू होनी चाहिए कि जब के लेक्ट्रिक जब केसी थी जब कौमी दारा था ये जब पाकिस्तान गौ़र्मेंट के तहर चलता था यहां पर लोड शेडिंग का मसला आपने नहीं सुना होगा यहां पर आपने नहीं सुना होगा कि बिल इतने ज़ादा आते हैं इतनी सारी चीज़ें होती हैं ऐसी कोई चीज नहीं सुनी होगी फिर ये K-Electric बना लोगों ने इसको प्राविटाइज किया हकूमतों ने और प्राविटाइज करने के बाद आगे जाकर इनों ने और ज्यादा इसको वो कर दिया कि यहां तक के टीवी का बिल भी जो है वो इस बिल के अंदर लगा कर भेज पर पांच परेशन लग्स लगता है और जतना टक्स लगता है वो सारा उस घरीब अवाम पर आप जो मेटर रेंट अग्रेंट एक के घर पर जो बंदा देता है वही बंदा 4000 गर्स का भी मीटर रेंट उतना ही देता है जतना 40 गर्स वाला देता है इसी तरह से दीगर चीजें जो हैं वह बहुत सारी चीजें जहां पर अवराल इतना जादा निचोड़ा गया है अवाम को लोगों को कि उनको जो ना बिल्कुल पीस दिया गया है उनकी आफास भी बार प्लोड जोड़ कामटे यसवायर अभ्यों कर अभर शोड़ मैं लोड़ चेटिंग उनकी यह जानला डाहन था फीजाओ सब्सें और वह इस ने अुक्ता माइसंे हो श्रूबर आप गार्स भी बात करता है उनकी मे survived श्रूद के मिरा उसकी जाब करूँ जर्द करों मैं वे नाजcock कैंको पर भीधी कर रहें दो हैं झूहा जाफ मारें से भीघंस्ट यह फिर्स प्रसपनार है कि आपिश करने की वजह करने कि यह जो है तो का यह प्रसून प्रसके देश आप अंदाजा लगाएं कि तांबे की तारें तब्दील करके इन्होंने सारी तारें जो है वह इल्मूनियम की डाल दी और उसके बाद जो अर्बों रुपे कहां चले गए किसी को कुछ भी नहीं पता और तो यह जाता कहा है अच्छा इसी तरह से सिर्फ यह नहीं इस तरह स र्यासत के अंदर र्यासत बना लिए उन्होंने यह नहीं के एलेक्ट्रिका अपना एक थाना मौजूद है जो लोगों गृफ्तार करता है फायार काटता है उनका डीसप्पी मौजूद है उनका से चों मौजूद हूँ जाकर लोगों की फायर इकाटते हैं वो लोग बिल वह उन्होंने भाई, उन्होंने बिल चोरी किया, अब लोग अपनी जाती खुंदके निकालते हैं, अपनी बदमाशियां पूरी कर रहे होते हैं, और जहां पर इनको पैसे दो, वहां पर सारे जलसला ठीक हो जाता है, आप अंदाजा लगाएं कि कराची शेहर इतना बड़ा पर आता है, ये आज मेरी सुभा बात हुई है लोगों से, जो मैंने अवाम से गुफ्तुगू की है, जो भी है, तो उन लोगों ने बताया है, कि मरे से मरा भी पाँच हजार तो बिल आता ही है, और उनका कमरा भी इतना चोटा कह रहा है, ना हम आईगर में फिरिज है, ना तेन नहीं तीन जगा इसी तरह तीन जगा जो ने इनकम टेक्स लेते हैं यह आप अगर लुकेट भी कर दें सब को कि जहां पर यहां जान लिखे लिखे हैं इसको इसी तरह से मुटफरेक चार्ज लिखे हैं में गौर्रमन्ट याप भर भाते हैं तो बैंक को भी आट रुपए मिलते हैं इसके बदले में बैंक भी चार्ज करता है टीवी लाइसेंस जानी मस्जद के अंदर वी अगर बिल जाएगा तो उस पर जो नहीं व 235A है उसको तीन मरतबा यह लागू करते हैं 235, 235A, 235B तीन जगा लागू करने के बाद लोगों से इंकम टेक्स बटोरते हैं अच्छा सरमायदारों से कोई इंकम टेक्स नहीं लेते हैं अरप और रुपए वो खा जाते हैं कौवर्मेंट ने नहीं स्कीम अनाउंस किया कि बार से पैसा लेकर आओ तीन परशन्ट दो और अपनी अपनी जो काला धने उसको सफेद कर दो लेकिन जो बेचारा जो महीने के कमाता 25,000 रुपए है जब उसके अच्छा इससे जादा उसके 10,000 का बिजली का बिल निकल जाता है और यह फजूल किसम के चार्ज इसका मत कि स्टील मिल हम कहते हैं प्याई यह आप हमसे खरीद लें स्टील मिल हम आपको तफ़े में दे देंगे यह इनका हाल है हम तो यह कहते हैं कि चलें आप एक काम करें आप वजीराजम कोई बेचना शूरू कर दें को जो सबसे बड़ी बोली लगाएगा वो पाकिस्तान का व गरीमी के दिनों म में ही मतियाना राथ होते हैं स्टील में उस स्कूलज के लुझा वज्याना वन्हा जो बच्मावा फर्द्ला के और सर्विस में बचा नहीं पर आप इस की कोई दिया है जो सब को लपेट में ले रही है अच्छा मैडम यह सरफ बिजली ही की वज़ा से जो ना बहुत सारे श्यूज है यानि के इलेक्टिक सिटी के अंदर जो ना कराची के लोग खर बो रुपे देते हैं हर समय हों को दो नहीं पता क्या अच्छा अवाम तक यह बात पहुंच कर रही है इसके बारे में आप लोगों का बताना जो है वह यह बहुत अच्छा अमल है और मैं दौागो हूं कि आप लोग इसकाम को जारी रखें कहीं जो है वो अवाम भी को समझें को ना करें और हम भी जो है वह मौनिजा कॉंसल आफ पाकिस्तान का प्रेट फार्म मौक् हमारे जो फेस्बुक का अकाउंट वो हम स्क्रीन पे भी चला देंगे आपके नंबर्स और आप खुद भी जो तरीकी कार है वो लोगों को समझा दें हमारे लिए भी वार नहीं आप हमसे लोग हमसे राप्ता करें इस मसले पर और राप्ता करने के बाद हम अगर लोगों का के बिल के हवाले से लोगों के शूज हैं डीगर परिशानियों के रहो सकते हैं छो भी जो सब कुछ आप के लिए करेंगे सर बहुत बहुत शुक्रीया आपका हम लोग बहुत जादा अवेरनेस हमें मिली इनफेक्ट हमारी जो देखने वाले हैं उनको बहुत अवेर हुए इस चीज़ से उनको पता चला कि क्या-क्या धांदलियां चल रही हैं ये बिलकुल उनको बिलकुल क्लियर क्रिस्ट जो आज का हमारा टॉपिक है लूट शेडिंग उसके हवाले से इनकी क्या राय है और यह हमें क्या इनफोर्मेशन चला है क्या आज का हमारा टॉपिक है लोट शेडिंग और इस हावाले से हम ये जाना चाते हैं कि के आप लोगों को ब्लेम करते हैं कि हमें गैस जो है उसकी कमी मिल रही है पीछे से तो हम किस तरहां से सब कुछ पूरा कर सकते हैं तो आप इस मसले पर तरह एक डॉशनी डाली है और हम कहीं से गैस खरीदते हैं गैस फीड़ से और हम अपने पाइप लाइन के थरू अपने कस्टमर्स को गैस देते हैं अवर दे यर्ज हमारी जो पाइप लाइज जो हमारी गैस वेल्स है उसमें गैस डिप्लीट हुई है और डिप्लीट होई है और डिप्लीट होई हमा तो हर साल कोई एक लाग के बराबर कस्टमर्स एड होते हैं. तो यह सारा क्युमिलेटिव जो गास का जो डिफरेंस आगया है, वो कोई धाई सो एमम सी एपडी का डिफरेंस आगया है. इस धाई सो के जो डिफरेंस को है, वो हम अनलाइक की एलेक्ट्रिक, कि हम ब्लेम करना शूरू करते हैं, कि हम आई पर सपीचे से गास कामारी है. हम उसको मैनेज करते हैं, हम लोड को मैनेज करते हैं, और लोड मैनेजमेंट में, जो गफरेंस पाकिस्तान ने दिया है, ति असमें से पहले हमें ढ左 स को देखना पड़ते हैं, और उसके बाद हम अपने other customers, जिनके साथ हमार agreement हो, उनको आदेखते हैं, के लेक्रिक के साथ, unfortunately, हमारा कोई agreement साइन नहीं है, और जो हमारा agreement साइन है, वो सिर्फ 10 MMCFD का agreement साइन है, उसके बावजूद, इस वाक, as of today, हम के लेक्रिक को 90 MMCFD गास दे रहे हैं, कितना परसंट आपका agreement है, उनसे, agreement नहीं है, मतलब, जो आपको दे रहे हैं, 10 MMCFD का, जिसकी जगह हम उनको इस वक्त, पिछले 6 माहने से 90 MMCFD अलड़ी दे रहे हैं, अच्छा, खासा difference है, बदूद, अच्छा, ये भी समझ लीचेगा, कि ये जो 90 MMCFD, हम 80 जो अजाफी दे रहे हैं, वो हम कहीं से काट के दे रहे हैं, तो जो मेरा existing customer है, जिससे मेरा एक general sales agreement sign है, उनसे काट के हम दे रहे हैं, तो आप देखते हैं कि कभी industry बंद होती है, कभी CNG stations बंद होती है, तो ये हम अपने, घरों में भी कम आती है, कभी-कभी, लेकिन बहुत कम होता है, वो वज़ा ये तो आप तो ड़े जब हम गैस दे रहे हैं कि अलेक्ट्रिक को नवे भी दे रहे हैं, तो हम कहीं काट के दे रहे हैं, तो और हम से कोई agreement नहीं है, सबसे पहली चीज हमारे लिए important है, और हम यही बात कह रहे हैं, और इसमें मुझे बता दीजिए क्या गलत कह रहे हैं, कि भा देता हूं, देखिए, जहां मेरे 2.8 million customers हैं, 4000 के बराबर कोई customers हैं, जो के मेरे industry हैं, 600 मेरे कोई CNG stations है, मेरा सबसे agreement sign है, सिफ कि यह electric ववाहिद company हैं, जिससे मेरा agreement sign नहीं है, उसके बावजूद आप उनको इतनी, मतलब, जादा जो है, उनको देवी रहे हैं, क्या सबसे यह समझ लीजे, कि अगर यह जो इतनी असानी से ही है, कि एलेक्रिक कह देता है, कि यह सारा जो लोड शड़िए उसका बिलेम हमें देता है, तो मैं अगर सिफ जो हमारी agreement उसके असाफ से यह सिफ दस कर दूं, तो फिर तो इतनी लोड शड़िग हो जाएगी कि आपको तो ठीक है, यह समझना जूरी है, कि हमारी responsibility, हमारी astronomy, स्वीगास के responsibility लोगों को घरों में गैस पुचाने किया, क्या वो हम पुचाने हैं? बिल्कुल पुचाने हैं, दूसरी responsibility as utility company यह भी है, कि जहां तक हम role play कर सकें, वहां हम कमसकम power plants को वो गैस मोहिया करें, लेकिन उन power plants को जिनके से मेरा agreement है. सर एक बात है, के यह जो है, इन्होंने एक power plant लगाया, उसके लिए यह आप से गैस मांगते हैं, तो क्या वो power plant आप लोगों की इजादत से लगा है? अगर ऐसा होता तो आज आज आप लोगों के लेक्ट्रिक से बहुत सी बाते सी सुन चुके होते है कि वही ही तो मेरा रोना है कि क्या उन्होंने, 166 जो यह कहन है कि उनको 166 ख कितने उसका उन्होंने लगाया है, जो उसकी capacity हो, कितनी आप से demand करे हैं यह भी पताईए. एक उनको 166 mmCFD gas चाहिए, 500 megawatt का plant चलाने के लिए. मुझे यह बता दीजे, कि क्या मैंने कहीं पर भी आपके लेटरिक मेरे साथियों से पूछ लिए कहीं मैंने ये कहा है कि मैं आपको 166 MMCFD गया हर वक्त दे सकता हूं सर देंगे भी क्यों अगरिमेंट का गया वो तो हुआ ही नहीं है ना तो ये कहना है कि मैंने हमारा प्राइप लगावाए आप हमें गयाँ मैंने कहीं अग्री किया है सो मुझ पर ही अल्जाम लगाना कि मैं अब नहीं दे रहा हूं तो मैं प्लाइप नहीं छला सकता मतलब ये एक खुलम, खुलासान अलफादों में कहेंगे ये तो गुंडा गर दिये मैं तहीं कौंगी इसको अचा से ये पता है, अगर ये बिजली फरनेस ओयल पर चलाएं तो उनको जबरत पड़ेगी आप से गैस के बारे में ये ये आप भी उनसे पूछेगा लेकिन मैं आपको से इतना बता रहता हूं कि फरनेस ओयल पर उनको चलाना चाहिए क्योंकि गैस की शौटेज है ठीक है, फरनेस ओयल महंगा है, गैस सस्ता है, तो ला महला वो गैस के वो चाहेंगे तो बजट भी बचेगा ना, वो गैस पे चलाना चाहेंगे वो जो चाहते हैं प्रॉफिटिबिलिटी के लिए करना वो करें लेकिन ये अनफेर है कि आप एक गैस प्लाइट लगा ले और आप उसका जो सप्लाइचेन है कि पीछे से जिदको गैस देना है उनसे कोई बाइन नहीं ले कि वो गैस देंगे के नहीं देंगे आपको और अच्छा आप इसका कुछ मसला इस मसले का हाल बताए क्योंकि हमारे प्रोग्राम का मफसद यह है कि हम इस मसले को हाइलाइट तो करेंगे लेकिन उसके साथ हल क्या हम दे सकते हैं अवाम को जो के इंतजार में देगे चीफ में सिन्न में बहुत इंपॉर्टन रोल प्लेग किया था और बड़ा पॉजिटिव रोल प्लेग किया था साडड़े को लास्साड़े को हमारी चीफ में स्रामस में मीटिंग हुई थी जिसमें के लेक्ट्रिक और सुई गैस के सारे और दल्दान बैटे थे इंफेक बोर्ड मेंबर्स भी बैटे थे जहां पर कुछ अग्र और उन अग्रिमेंट्स पे अगर पूरी तरह किसे अमल कर लिया जाता तो आज बहुत बहुत पहतर सिचुमेशन होती उसमें दो बाते तो शॉर्ट टम पे अग्री की गई थी एक बात ही अग्री की गई थी कि हमारा जिए से करने के लिए जो पहली प्री रेक्षिट है व दूसी उसमें जो चीज डिसकास होई थी जो के दोनों कम्पनी न अग्री की थी कि ये जो असी बिलियन और साड़े तेरह बिलियन का फरक है उसके लिए किसी थर्ड पार्टी चार्टर कार्टर फर्म को इंवाल्व किया जाए जो ये इस्टैबलिश कर ले कि ये तेरह बि क्या क्या उसमें चीजें दिखानी होंगी उस थर्ड पार्टी को वो अकाउंट देखेगा वो कंपनी के फिनाशल देखेगा कंपनी के इस्टैलिशन को देखेगा कंपनी के इस्टैलिशन को देखेगा कस्टमर से मिलेगा जो भी है वो टी और बनाने की बात हुई हमारी स आफ्टर नून में टिवार बना के केलेटिट को दे देते हैं, आज तक हमारे पास उसका जवाद नहीं है, तो अगर वो जिएसे, और अभी ये जिएसे साइन नहीं होगा, अभी अभी सिर्फ इससे एक इंटेंशन नजर आएगा, कि वो अगरिमेंट साइन करने के लिए तय हम जाके जो हमारे बाकी स्टेक होल्डर्स हैं, आइपीपीज, कैप्टिव पावर, इंडस्ट्री, सी एजी स्टेशन, उनसे बैठेंगे, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे, कि हम आपके गैस को लेके थोड़ा सा लोड लेके इनको देंगे, लेकिन अगर उनकी तरफ से कोई लचकी नहीं हो, कोई वो करना ही नहीं चाहरे और सिर्फ ब्लेम गेम करना चाहरे हैं, तो इस पे रिकुष ने कर सकते हैं, तो अगर ये लोग आते हैं, एक हम आपस की बात करें, कि अगर ये उनके हवाले कड़ते हैं, तो यहां पर एक मनलब अजीब लगता है, कि वो अगर वो भी आते हैं, अगर वो भी आते हैं, जो चाइना है, तो उनको आने से पहले करना जाए कि भाई गरीब तपके को अब माफ करेंगे, हम नए से कुछ काम करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है हमारे लिए, क्यों? वो तो खेर फिर आपके एलेक्रिक से कुछ हैं, लेकिन आपकी को रहायत होगी थोड़ी बात या नहीं? देखे, घरीब को या अमीर को ये तो माफ करना या उस पर सदादा चार्च करना ये तो हम, मैं असमारे में कुछ नहीं कह सकता हैं, लेकिन मैं आपको ये जूर बता सकता हूं, कि as an organization, जो government of Pakistan गैस जो है, आपको subsidize देती है, इसका मतलब ये है, जो मुझे cost पढ़ती है, ज which is coming to your house, whereas it is not the case for the electricity. तो जो आपको गैस सस्ती मिल रही है, उसमें government of Pakistan का बहुत हाथ है, तो, and we should all be thankful to government of Pakistan. और प्लीज गैस के बिल जो है, आप लोग ना चड़ने दिया करेंगे, मैं एक कह दूँ, हाँ जी, अवाम से मेरी गुदारश है, कि प्लीज गैस के बिल को ना चड़ने दिया करें, वरना मुझे तो हैरत होती है, कि गैस के बिल भी लोग installment करा रहे होते हैं, यहाँ देख ने, शेवाल साम साहब ने, हम से गुफ्तगू की, काफी चीज़ें आपको मालूम हुए होगी, इसी के साथ वक्त वाए, छोटे से ब्रेक का मिलते हैं, ब्रेक के बाद, वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हम मौझूद हैं, के एसी लेबर यूनियन के चेर्मेन इखलाख खान साथ के साथ, मौहमद इखलाख खान साथ के साथ, और अब हम इनके व्यूज लेंगे, आज का जो हमारा टॉपिक है, लोट शेडिंग उसके हवाले से, और हम ये जानने की कोशिश करेंगे, कि कराची में लोट शेडिंग का बोहरान होने की वजुहात क्या क्या कुछ हैं, असलाम लेकुम साथ, वालेकुम सलाम जी, सर पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, कि आप केई एसी लेबर यूनियन के चेर्मेन हैं, तो ये होने के नाते, आप क्या खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, जरा हमें थोड़ा सा बताएं, माई नाजरीन भी जानना चाहते हैं. के एसी लेबर यूनियन पार्टिशन के लगबग से कराची एलेक्टिक में मजदूरों की खिदमात सर अंजाम दे रही हैं, और इस वक्त ये बाहसियत कलेक्टिब आगेने के जन्ट दोहजार नौ से अनवर्ड मुजूद हैं, और इसे मैं बाहसियत वरकर और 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 कराची में हर साल ही लोडशेडिंग का एक बहरान आके गिरता है हम लोगों पर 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 इस दफ़ा कुछ जादा ही है, तो उसकी क्या वजुहात हैं, इसमें क्या-क्या मसाइल हैं, वो सारी चीज़ें आप हमें जरा प्लीज बताएएगा कराची एलेक्टिक के बहरान शुकार रही है असी की दाई से असी की दाई से इसके साथ एक इम्त्याजी सुलूब हुआ है, और वाबडा ने इसको टेक आवर किया था और बदकिसमतिसे वो टेक कराची एलेक्टिक की जो अच्छाई थी वो खुद ले गई और कवाबड़ा की जो पुराईया है वो हमें दे गई और फिर वक्त के साथ-साथ ये अदारा प्राइवेट हो गया दो अजार पांच से और पांच में जो वादे वहीद किये गए थे के कराची एलेक्टिक में लाई जाएगी और इसका डिस्टीबिशन नेटवर्क बेतर किया जाएगा इसका एग्जिस्टिंग नेटवर्क को अपडेड किया जाएगे लेकिन बदकिसमति से ऐसा नहीं हुआ और बलके यू हुआ है कि का जो एग्जिस्टिंग जो जेनेरिशन जेनरेटिंग इन उन्हें कुछ कमिटमेंट की हैं गुवर्मन्ट आप पाकिस्तान के साथ एंटी डीस्टी के साथ उन से ये गालेबन साड़े च्छे सो और साथ सो के लगबग मेगवाट के लगबग जोना एलेक्रिसिटी ले रहे हैं कुछ आई पीपी से ले रहे हैं कुछ कराची तो जल एक सको काम में नहीं हो से तो आसी सोरत त्याल में जो चौड़फाल बन रहे हैं ओच में जो शाडफाल बन रहे हैं करें तो इससे होग ऊलए ये तो उस है ये technical लोग ते जो तजरबावा को लोग थे उनको बदरीज एक अमल के जरीए उनको कराची एलेक्र कार क्राइर के अजर्दोंग के एड़ और इनके पास अभी तजरबाकार लोग ज़िए मरा कम इंडर ग्राउंड सिस्टम में जो कराची अलेक्टिक जब बनी थी 1913 में तो इसमें कराची के क्लाइमिट को मद नजर रखते हुए यहां पर कापर को कंडेक्टर के तोर पर यूज किया गया था लेकिन बदकिस्मती से जो 1913 से चलता हुआ 2010 तक आया और 2010 और 2011 में यह डिसीन लिया गया कि इसको जो है ना अलमुनियम में रिप्लेस किया जाए ठीक वो रिप्लेस्मेंट जो है ना भी कराची में इस वक्त जो बहरान की सुरत तयाल है वो एक रीजन वो भी है चूँके कापर के अंदर रिजिस्टेंस जादा होती है करंट को ग सिस्टम है ऐलमुनियम का उस पे एक दमाके हुए आग लग गई और गौर्णर उसका दरवाजा भी उसका शकार रहा और तकरीबन जो है ना वह बारह से पंदरा गिंटे अलेक्रिसिडी नहीं थी इसका मतलब यह है कि शेर के अंदर सुरत्याल जो चलाने हरे लोग है उनक इसका मतलब है गर्मी बढ़ेगी रिक्वार्मेंट बढ़ेगी शाट फाल बढ़ेगा और यह शेर के अंदर कहीं वह बहुत बड़ा हाथसा ना हो जाए जिससे नुकसानात होंगे अवात होंगी और करण्ट जब यह चूंकि इसमें टेक्निकली भी बहुत सारा फाल्ट म यह शेर के अंदर बेशमार इस तरह के हाथसात रिकार्ड पर मुझूद हैं कि बंदा मर गया फिर बंदा मरने के बाद बंदे के बाजू कट गये ऐसे रिकार्ड मुझूद है कि हमारे अमपलाईज को भी इस पर सफर करना पड़ा है तो यह सारी चीज़ें जो है ना एक कि वज़ा से भी बचदरी जिके बड़े हाथसे की तरफ जारी है अगर इसको संबाला ना गया था सर मेरा आपसे अगला सवाल ये था कि के लेक्ट्रिक के हवाले से जितनी भी नियूजिज आ रही है इस वक्त और उसमें वो यही कहते हैं कि लोड शेडिंग जो हो रही है उसकी एक वज़ा ये भी है कि सुई कैस वाले हम से तावन नहीं कर रहे जिसकी वज़ा से लोड श सिस्टम है वो है । डूल सिस्टम है वो गैस बलाद आप है और अर फर्नस साइल पर भी है जो हमारा modifyingन हमारा गैस पर right यह यह था दोन। bottom पर अगर घैस मोजूद नहीं है तो इस अमाराइक्टव में पर ब्र想ूद है तो फर्नस साइल मौl मौध मौद है और वही है इस लिए चलाने चाहिए कि वो Funnace Isle से भी चलते है और बदकस्मती ये है कि Funnace Isle महंगा है और ये कि प्राफित ने लास को कल्कुलेट करने हिने लोगें तो ये अपने प्राफित को देखते है कि ब Produkt if you are a PCR महंगा खरीद, और ऐगर भट यूनित ने जनेरेटिंग कास्त», ह पर हमारे बच्चत काम होगी और टैरिक पे अफेक्ट करेगी तो इसलिए ये क्या करते हैं कि उसको फंड असाइल को रोक देते हैं और गैस का इंतजार करते हैं और गैस पर इनके सिंधाई कोट में मगदमा मौझूद हैं वो कहते हैं कि 88 हैं बिलियन का इन पर जो आना हमार बिल मौझूद है, ओट्स्टेंडिंग है इन पर अब पता ही चला है कि ये उसको जाके कहते हैं कि जी वाटर मैनेजमेंट बोर्ड क्यों है न हमारा पैसे नहीं दे रहा तो ये एक ऐसे तरह से ट्राइका के में फसी हुई है सुरत्याल ठीक है इस पूरी सुरत्याल का हाल लिए कि कराची एलेक्टिक जो है ना फॉब्लिक इुटिलिटी है मफाद आमा का इदारा है इसको ये बड़े आदारे जो है इस वक टकरा गे हैं आपस में इन अदारों को टकराने नहीं चाहिए और इसका असर अफर आल्टिमेटली अवाम पर पड़ता है उनको बिजली ही नहीं मिल लोगाई है, अगर गौर्वेंट ये अदारा टेक ओर होना चाह है, गौर्वेंट के पास होना चाह जाह है, और इसके खराब अधान को फेर वो प्र मफादियत्याम ख़ल nous फ़becर्सिर को चलाती है, पाकिस्दान बर में ऐसे ही हो रहे हैं सर्फ कराची एक बदकिसमत शहर है जिसको एक नजर लग गई है और यह रोशनियों के शहर होते हुए अंदेरों की नजर हो रहे हैं इसकी बेसिक रिजन यह के इसको यह जो गैस कंपनी है उनके और इनके गौर्वर्मन्ट को चाहिए फैडल गौर ले रहे हैं यह कराची के लोग जो हैं बत्तरी नजाब का शकार हैं इस अजाब के शकार से चुटकारा देने के लिए उनके सो मोटो एक्शन लेना चाहिए ताकि इस एदारे के पच्चीस लाग कंजूमर जो है सुख का सांस ले सके सर इस लोडशेडिंग का जो असल में जम्मधार है वो कौन है आपकी नजर में यह जो मुझूदा बोरान है उसका जम्मधार कुली यहतन तो कोई एक फरीक नहीं है लेकिन बुनियादी तोर पर जो जम्मधारी आती है वो रियासत की जम्मधारी होती है तोगे एक welfare state है, एक इसलामी जमुरिया एक पाकिस्तान है और फिर वो इसमें खुद कराची एलेक्टिक के मालकान में से है 25% shares है कराची एलेक्टिक गौर्मेंटा पाकिस्तान की और फिर रियासत की जो regulatory authority है जिसको कहते है नैपरा नैपरा इस पर regulate करती है कराची एलेक्टिक के सिस्टम पर ऐसी सुरत आहल में रियासत की अबली जमादारी है कि इस फरसूदा सिस्टम को दुरूस्ट करने में एहम जमादारी अपनी कबूल करें और वही जब अगर जमादारी कबूल करेंगी तो इनकी कोई जुरत नहीं है नीचे वालों की कि उस दुरूस्टकी को के रास्ते में हाईल हो सके इस जमादारी को ना कुबूल करने के इनकी वज़ा क्या है आपको क्या लगता है उसके मुनियादे वज़ाई है कि रियासत के जो में जमादार लोग है वो इसके इससदार है जब वो इसके इससदार हैं सिस्टम पे वो बेटे हुएं और सिस्टम जो चलाने वाले हैं उनको जो रियासत के जमादार लोग डिक्टेट करते हैं उनसे मफादात लेते हैं बेनिफिट लेते हैं उनके बेनिफिशर ही हैं तो डेफिनिटली ये जो सिस्टम खराब है ये उसकी जमदारी नाज़ीन आप लोगों ने सुनी मुहमद इखला खान साहब की गुफटगू जो उन्होंने हमें जिन चीजों के बारे में बताया अव से जो के ए की तरजमान है साधिया डाडा मैं उनसे रापता करती रही मुफटलिफ नंबर से भी कॉल की अपने नंबर से तो मैंने बहुत कॉल की अपने पी टी सी एल से बहुत कॉल की और उनको एक मेसेज मेना कर भी भीज़ा अपने चैनल की तरफ से पर उनकी तरफ से को पोड़ी बहुत जो information अगर आप तक नहीं पहुंची जो हमें और मजीद देनी चाहिए थी तो उसकी एक ये वज़ा जरूर बनेगी के साधिया डाडा जो है वो हमारे प्रोग्राम का हिसा नहीं बनी लेकिन इसके इलावा हम जितनी आपको information दे सके वो हमने आपको दी जी नाजरीन तो ये था हमारा आज का शो और हमारा टॉपिक था लोड़ शेडिंग हमने आपको दिखाया के अवाम कितनी परिशान है अवाम से हमने आपकी गुफ्तुगू करवाई हम अपना यही मसला लेकर पहुँचे सुईगैस के अफसरान के पास उनके आगे हमने अतना बड़ा कोई तालुक नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत लेकिन उनके जाने से कोई ताखीर नहीं है हम अपना यह मसला लेकर पहुँचे अपनी सैकॉलॉजिस के पास वहां भी आपने देखा कि उन्होंने हमें मसले का हल बताया कि जिन्दगी में मी टाइम होना चाहि उसे स्ट्रेस खतम होता है इसी तरह जो जो लोग हमारे इस टॉपिक से मुंसलिक थे हम उनके पास गए हमने हर मुम्किन हलकी कोशिश भी की इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खतम हुआ चाता है अपना फीडबैक देना बिलकुल मत भूलिएगा अगले हफ़ते एक औ उमीद सुबह नोगी उमीद मैदानों में उमीद रोशनी की खुशियों की उमीद उमीद मुस्कुराने की उमीद आशियाने की उमीद कारफानों उमीद खेतों और खलियानों उमीद इनसाफ की उमीद दर्सकावों मायूसी में उमीद अंधेरे में रोशनी की उमी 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 उमीद तंग। झाल झाल झाल